हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हमने समुच्चय चैप्टर को पूरा समाप्त कर दिया है। अगर आपने समुच्चय को पूरा नहीं पढ़ा है तो आप जा करके प्लेलिस्ट में हमारी पूरी वीडियो देखें। आज हम लोग नई वीडियो शुरू कर, नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम लोग क्या संबंध एवं फलन शुरू करेंगे, ठीक है ना। चैप्टर नंबर क्या है, दो, ठीक है। चैप्टर नंबर एक हमने पूरी तरह से क्या कर लिया है, समाप्त कर लिया है। तो चैप्टर नंबर दो में हमें क्या पढ़ना है, संबंध एवं फलन, ठीक है। देखिए संबंध एवं फलन में क्या, सबसे पहले तो हम लोग किस पर बात करेंगे, संबंध पर बात करेंगे, फिर उसके बाद क्या बात करेंगे, फलन पे बात करेंगे। तो हमें सबसे पहले अगर कुछ पढ़ना है इस चैप्टर में तो किसके बारे में पढ़ना है, संबंध, ठीक है ना। हम समुच्चय पढ़ के आ ही रहे हैं, समुच्चय क्या होता है, समुच्चय में चीजों को कैसे एडजस्ट करते हैं, समुच्चय में अवयव, समुच्चय का कार्तीय रूप, समुच्चयों का समुच्चय निर्माण विधि, रोस्टर विधि, ये सब सारी चीजें हम लोग क्या कर रहे हैं, पढ़ के आ रहे हैं। तो हमें यहाँ क्या करना है, संबंध बनाना है। किसमें, समुच्चयों में। किसमें, समुच्चयों में। समुच्चयों में संबंध बनाना ही हमारा क्या कहला रहा है, संबंध, ठीक है। जैसे हम लोग सबसे पहले संबंध एवं फलन में अगर कुछ देखेंगे तो वो देखेंगे कार्तीय समुच्चयों का कार्तीय गुणन, ठीक है। समुच्चयों का कार्तीय गुणन, ठीक है, Cartesian project product of set, समुच्चयों का कार्तीय गुणन, ठीक है। देखिए अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग समुच्चयों में संबंध स्थापित करने का प्रयास कर रहे हैं। सबसे पहली शुरुआत अगर कर रहे हैं कहीं से तो वो कौन है, समुच्चयों के कार्तीय गुणन से। धीरे धीरे इस चीज को हम लेके कहां जाएंगे, आगे फलन में लेके जाएंगे, ठीक है ना। उससे पहले से पहले क्या संबंध बनाएंगे, लेकिन इससे पहले हमें जान लेना जरूरी होगा कि ये समुच्चयों का कार्तीय गुणन क्या होता है, ठीक है। देखिए समुच्चयों का कार्तीय गुणन, जैसे मान लेते हैं हमारे पास कोई दो सेट हैं, मान लेते हैं हमारे पास क्या है, कोई दो समुच्चय ए और बी हैं जो अरिक्त हैं। क्या है, अरिक्त। अरिक्त का मतलब होता है कि वे समुच्चय जो रिक्त नहीं है, समझ गए ना, ऐसा ऐसा समुच्चय जिसमें अवयव हो ही हो। तो मान लीजिए हमने ले लिया यहाँ पर ए बी और क्या सी, ठीक है ना। दूसरे में हम समुच्चय में हमने क्या ले लिया है, मान लीजिए दूसरे समुच्चय हमने ले लिया एक दो और कौन तीन, ठीक है। ये रहा हमारा समुच्चय ए और ये रहा हमारा समुच्चय कौन बी। समुच्चय ए में ए बी और सी है, समुच्चय बी में एक दो और क्या है तीन, ठीक है। आपसे क्या पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि समुच्चय ए और बी का क्या ज्ञात कीजिए, कार्तीय गुणन ज्ञात कीजिए या ए क्रॉस बी ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। तो देखिए ध्यान से, यहाँ ए क्रॉस बी आपसे ये भी पूछा जा सकता है और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि बी क्रॉस ए क्या होगा, ये भी पूछा जा सकता है। तो ध्यान से देखिए, आपको ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए कैसे ज्ञात करना है। ए क्रॉस बी जब ज्ञात करना है तो आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि जो समुच्चय पहले है उसका अवयव पहले लिखा जाएगा।
और जो समुच्चय बाद में है उसका अवयव कहां लिखा जाएगा, बाद में लिखा जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि कार्तीय गुणन में ऑर्डर्ड पेयर, क्रमित युग्म का, किसका, क्रमित युग्म का विशेष ध्यान रखता, रखना है। किसका, क्रमित युग्म का विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। ऑर्डर्ड पेयर, क्या, ऑर्डर्ड पेयर। इससे पहले तो हमने यहां देखिए एबीसी को कैसे लिख दिया है, कॉमा के साथ लिख दिया है। लेकिन जब गुणन करेंगे तो गुणन में ए का गुणन किससे करेंगे, एक से करेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे समुच्चय में, ध्यान से देखिए, हम आपको समुच्चयों का कार्तीय गुणन सिखा रहे हैं। समुच्चयों के कार्तीय गुणन में ए का किससे करेंगे, एक से करेंगे, तो ए और एक ऐसे लिखे जाएंगे। कैसे, क्योंकि समुच्चय ए पहले है और समुच्चय बी क्या है, बाद में है, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या लिखा जाएगा, बी लिखा जाएगा। अच्छा, ए को अभी फिर से गुणा करोगे किससे, बी से करोगे, तो हो जाएगा ए का किस कितना, ए और टू। इसी प्रकार ए का किससे, तीन से, तो ये किसका, किसका कितना हो जाएगा, ए का तीन से। आगे बढ़ोगे तो फिर बी का करोगे तो बी का कितना हो जाएगा, बी वन। इसी प्रकार क्या हो जाएगा, बी टू। इसी प्रकार क्या हो जाएगा, बी थ्री। आगे बढ़ेंगे तो इसी प्रकार क्या हो जाएगा, सी से हो जाएगा, सी, सी वन, फिर क्या हो जाएगा, सी टू, फिर क्या हो जाएगा, सी थ्री, ठीक है ना। ये हमारे क्या है, ए क्रॉस बी के क्रमित युग्म है, ऑर्डर्ड पेयर है, जिसमें हम लोगों ने समुच्चय ए और बी का क्या कर दिया है, गुणा कर दिया है। अगर आपको समझ आ रहा हो तो इसे जो ब्रैकेट में हमने छोटे ब्रैकेट में लिखा है, इसे क्रमित युग्म कहते हैं। क्रमित युग्म में दो अवयव होते हैं, एक अवयव पहले समुच्चय से होता है और दूसरा अवयव जो होता है वो दूसरे समुच्चय से होता है। यहाँ देखिए ए हमने कहां से लिया है, पहले समुच्चय से, और बी लिया है कहां से, एक जो लिया है वो कहां से लिया है, दूसरे समुच्चय से। इसी प्रकार आप आगे देखते चले आएंगे तो हमने बी कहां से लिया है, पहले समुच्चय से, एक कहां से लिया है, दूसरे समुच्चय से, ठीक है ना। तो हमने यहाँ जो लिखा है वो सब कैसे लिखा है, ऑर्डर्ड पेयर में लिखा है, क्रमित युग्म में लिखा है कि जो इसका पहला अवयव है वो समुच्चय में पहले समुच्चय के अवयव है, और जो दूसरा अवयव है वो क्या है, दूसरे समुच्चय के अवयव है, ठीक है ना। तो इस प्रकार हमारा क्या बन के तैयार हो गया, ये ए क्रॉस बी, ठीक है ना। आप देख पा रहे होंगे ए क्रॉस बी में कुल नौ अवयव हैं। कितने अवयव हैं, नौ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और ये नौ, कुल कितने अवयव हैं, नौ। मान लीजिए कि किसी समुच्चय नंबर, समुच्चय ए में नंबर ऑफ एलिमेंट इन कितना है, तीन है। यहां देखिए एक दो क्या है, तीन है, और दूसरे समुच्चय में हमने ले लिया है बी में कितने अवयव, बी में भी हमने तीन ही अवयव लिए हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि ये number of element in A cross B, समुच्चयों के ए और बी के गुणन में समुच्चय, समुच्चय गुणन ए और बी में कितने अवयव होंगे, तो आप बता सकते हैं number of element A cross number of element क्या बी, ठीक है। अर्थात तीन गुणे तीन करेंगे तो जो आंसर मिलेगा वो कितना हो जाएगा, नौ।
ठीक है ना। तो इस पर बात फिर भी आप क्या कर सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं। दूसरी बात जो ध्यान रखने वाली है वो कौन सी है, दूसरी बात ध्यान रखने वाली है कि जो क्रमित युग्म जो गुणा करके लिखा जाएगा, गुणन, कार्तीय गुणन, उसमें जो पहले पहले अवयव हैं वो पहले समुच्चय से लिए गए हैं और जो दूसरे अवयव हैं वो दूसरे समुच्चय से लिए गए हैं, ठीक है ना। ये ए, ये ए, ये, ठीक है ना, ये सब हमारे कहां से लिए गए, पहले से। क्यों? क्योंकि आपको आगे आने पर सवालों में क्या दिया जाएगा, ऐसे ही एक क्रमित युग्म दिया जाएगा, ठीक है, जिसमें से ऐसे गुणा करके दिया जाएगा, जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि बताइए समुच्चय ए में कौन है और समुच्चय बी में कौन है। तब आपको ध्यान रखना होगा कि एक जो जो हमारा क्या है कार्तीय गुणन लिखा है, उस कार्तीय गुणन के जो पहले अवयव हैं वो किसमें लिखे जाएंगे, समुच्चय ए में लिखे जाएंगे, और जो दूसरे अवयव हैं वो कहाँ लिखे जाएंगे, समुच्चय बी में लिखे जाएंगे, ठीक है ना। देखिए जैसे हम लोग बी क्रॉस ए ज्ञात कर रहे थे, क्या ज्ञात कर रहे थे, बी क्रॉस ए। अगर हम लोग बी क्रॉस ए ज्ञात करें तो सबसे पहले कौन लिखा जाएगा, बी लिखा जाएगा, फिर कौन लिखा जाएगा, ए लिखा जाएगा, वन ए, टू ए, फिर कौन, थ्री ए, आगे बढ़ेंगे वन बी, फिर वन कौन, टू बी, फिर कौन, थ्री बी, फिर कौन, वन सी, फिर कौन, टू सी, फिर कौन, थ्री सी, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, बी और ए, ठीक है। इसी प्रकार हम लोग आगे बढ़े, देखें ये तो रहा क्या आपका समुच्चयों का कार्तीय गुणन। और अगर आप चाहें कि समुच्चय में कार्तीय गुणन में कितने अवयव आएंगे बाहर से ही बता लें हम लोग, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, इस सूत्र का भी प्रयोग कर सकते हैं कि number of element in A cross B, समुच्चयों के कार्तीय गुणन में अवयवों की कुल संख्या बराबर समुच्चय ए में अवयवों की संख्या गुणे समुच्चय बी में अवयवों की संख्या, ठीक है ना। आगे देखिए, मान लीजिए हम कोई दूसरा उदाहरण ले लेते हैं। जैसे हमने कोई उदाहरण ले लिया कि एन ए समुच्चय ए में अवयव जो है वो कितने हैं, दो तीन, ठीक है ना, और समुच्चय बी में जो अवयव है वो कितने हैं, ए बी और क्या है, सी, तीन है, ठीक है। तो अब बताइए कुल कितने कार्तीय गुणन होंगे, तो कुल कार्तीय गुणन ज्ञात करने के लिए आप लोग यहाँ आएंगे। यहाँ हमारे पास ए में कितने अवयव हैं, दो हैं, बी में कितने हैं, तीन हैं, तो आंसर कितना हो जाएगा, कुल छह हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए आपसे क्या पूछा गया, ए क्रॉस बी बताइए, क्या बताइए, ए क्रॉस बी। तो ए क्रॉस बी कैसे ज्ञात करेंगे, दो का ए में करेंगे, टू और ए हो जाएगा, फिर टू का कहाँ करेंगे, बी में करेंगे, टू और बी हो जाएगा, फिर टू का सी में करेंगे, टू और क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। इसी प्रकार क्या करेंगे, तीन का ए में करेंगे, तीन का बी में करेंगे और तीन का कहाँ करेंगे, सी में करेंगे, तो ये हो जाएगा two A two B two C two A three three A three B three C. कुल कितने हो गए, ये तीन और ये तीन, कितने हुए, छह हुए, ठीक है ना। इसी प्रकार से आपसे क्या पूछा जा सकता है, बी क्रॉस ए भी पूछा जा सकता है।
देखिए ए क्रॉस बी में आपको पता चल गया ना कि ए क्रॉस बी में जो पहले पहले लिखे गए हैं वो समुच्चय के पहले अवयव हैं, और जो बाद बाद में लिखे गए हैं वो समुच्चय बी के क्या है, समुच्चय बी के अवयव हैं। इसी प्रकार अगर बी क्रॉस ए अगर आप लिखना चाहें तो बी क्रॉस ए लिखेंगे, ए का सबसे पहले किसके साथ, दो के, फिर ए का किससे, तीन से, फिर किसका, बी का दो से, और बी का तीन से, फिर सी का दो से, फिर सी का तीन से, ठीक है ना। ये हमारे पास क्या हो गया, बी क्रॉस ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आपको समुच्चयों का कार्तीय गुणन समझ में आ गया होगा। समुच्चयों के कार्तीय गुणन आपस में क्या हो सकते हैं, बराबर भी हो सकते हैं। समुच्चयों के कार्तीय गुणन आपस में क्या हो सकते हैं, बराबर भी हो सकते हैं। तब आपको ध्यान रखने की जरूरत होगी कि यदि किसी समुच्चय के कार्तीय गुणन आपस में बराबर हैं, नंबर ऑफ, जैसे हमारे पास क्या है, कोई क्रमित युग्म क्या है ए बी, और दूसरा जो क्रमित युग्म है वो क्या है, सी डी है। अगर ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है, तो ये बात सत्य होगी कि जो पहला अवयव है वो दूसरे समुच्चय के पहले अवयव के क्या हो, बराबर हो, ठीक है ना। और जो दूसरी बात है वो कौन सी हो जाएगी, जो समुच्चय का दूसरा अवयव है वो दूसरे समुच्चय के दूसरे समु-, दूसरे समुच्चय के दूसरे अवयव के क्या हो, बराबर हो, ठीक है ना। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम लोग उदाहरण ले लें तो उदाहरण देखिए, जैसे हमारे पास है समुच्चय x plus one comma y minus two, दो क्रमित युग्म हो गए, ठीक है। ये दोनों जो क्रमित युग्म है वो बराबर हैं किसी तीसरे समुच्चय के गुणन तीन और एक के, ठीक है ना। अगर उन्होंने कहा कि ये दोनों ऑर्डर्ड पेयर आपस में क्या है, क्रमित युग्म आपस में क्या है, बराबर है, तो x और y के क्या ज्ञात कीजिए, मान ज्ञात कीजिए, find the value of x and y। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, समुच्चय में यहाँ इस क्रमित युग्म के पहले अवयव को इसके पहले से क्या करेंगे, बराबर करेंगे, क्या हो जाएगा x plus one equal to तीन, x plus one equal to तीन, तो ये x कहाँ चला जाएगा, पक्षांतर कर देंगे हम लोग दाहिनी ओर, तो x बराबर क्या हो जाएगा, तीन माइनस एक, अर्थात x बराबर कितना, दो, ठीक है। आगे देखिए ये दूसरा जो अवयव है ये इस दूसरे अवयव के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा y माइनस टू बराबर कितना, वन, माइनस टू उधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, y बराबर वन प्लस कितना, टू, तो y बराबर कितना हो जाएगा कुल मिला के तीन, ठीक है। तो इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, हाँ, समुच्चयों के कार्तीय गुणन में, समुच्चयों के कार्तीय गुणन में आप उनके प्रथम अवयव को प्रथम अवयव से, दूसरे अवयव को दूसरे अवयव से बराबर कर सकते हैं। समुच्चय के कार्तीय गुणन की यदि आप परिभाषा लिखना चाहें, क्या समुच्चय का कार्तीय गुणन किसे कहते हैं, तो देखिए समुच्चय का कार्तीय गुणन की परिभाषा अगर आप लिखें तो ऐसे लिखेंगे, ऐसे दो अरिक्त समुच्चय ए व बी जिसमें ए व बी, ठीक है, जिसमें जिसमें कार्तीय गुणन कार्तीय गुणन ए क्रॉस बी में क्रमित युग्म में क्रमित युग्म का पहला अवयव पहले से पहले समुच्चय से तथा दूसरा अवयव तथा दूसरा अवयव दूसरे समुच्चय से हो, ठीक है, दूसरे समुच्चय से हो, क्या कहलाएगा? समुच्चयों का कार्तीय गुणन कहलाएगा, ठीक है ना। इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, यदि हम लोग इसे इसे क्या लिखें, शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, समुच्चयों का कार्तीय गुणन ए क्रॉस बी बराबर x such that x x such that क्या लिखें, यक्स यक्स सच दैट क्या लिख दें, ए और अच्छा स्मॉल वाला ए लिख देते हैं, स्मॉल बी लिख देते हैं, ठीक है। वे जहां कॉमा लगा के A is belong to capital A and B is belong to क्या, कैपिटल बी, ठीक है। मतलब जो यक्स है वो such that x such that क्रमित युग्म में ए बी, जहां ए जो है वो पहले समुच्चय से है और जो बी है वो कहां से है, दूसरे समुच्चय से है। ये रही आपकी क्या, आप चाहें तो ये कार्तीय समुच्चयों के कार्तीय गुणन की क्या कर सकते हैं, परिभाषित कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात, समुच्चय के कार्तीय गुणन के बाद अगर आप लोग कार्तीय गुणन में अवयवों की संख्या ज्ञात करना चाहें तो number of element in A cross B, number of A element in A, number of element in B, ये भी क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार क्या कर सकते हैं आप, तीन तीन त्रिक बना सकते हैं, तीन तीन ऑर्डर, तीन तीन अवयवों के ऑर्डर पेयर। जैसे मान लीजिए हमने समुच्चय आपको दे दिया पी, पी में हमने लिख दिया है एक दो, ठीक है ना। अब आपसे क्या पूछ लिया जाए, आपसे पूछ लिया जाए तो फाइंड कीजिए, find P cross P cross P. तो सबसे पहले आप क्या ज्ञात करेंगे, पी क्रॉस पी, उसके बाद जो ज्ञात करेंगे वो क्या ज्ञात करेंगे, फिर क्रॉस पी ज्ञात करेंगे। ये हो जाएगा पी क्रॉस पी बराबर क्या हो जाएगा, एक कॉमा दो, ठीक है, एक कॉमा दो। फिर क्या हो जाएगा, इसका गुणा कर रहे हैं हम लोग किसके साथ, एक और दो से, तो यहाँ क्या हो जाएगा, ऑर्डर्ड पेयर वन वन, फिर क्या हो जाएगा वन टू, फिर क्या हो जाएगा टू वन, फिर क्या हो जाएगा टू और टू। अब इसका किसके साथ करना है, फिर एक पी आ जाएगा, कौन, वन और टू, ठीक है। अब देखिए वन और टू आ गया, इसका करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, पहले तो वन वन और वन, ठीक है, फिर क्या आ जाएगा वन वन और टू, फिर क्या आएगा वन टू वन, फिर आएगा वन टू टू, फिर कौन आएगा टू वन वन, फिर कौन आएगा टू वन टू, फिर कौन आएगा टू टू वन, फिर कौन आएगा टू टू टू, ठीक है। ये रहा आपका क्या, P cross P cross P. इस प्रकार ये जो तीन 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 के क्रमित युग्म बने हैं, ये जो तीन तीन के क्रमित युग्म बने हैं, इन तीन तीन के क्रमित युग्मों को त्रिक कहते हैं। क्या कहते हैं, त्रिक, ठीक है। ये हमारा हो गया P cross P cross P। इस प्रकार आप क्या ज्ञात कर सकते हैं, किसी समुच्चय में कितनी बार उसके क्या कर सकते हैं, गुणन कर सकते हैं, वो उसे कार्तीय गुणन के नाम से पुकारा जाता है। और आप कार्तीय गुणन में ऐसे क्या कर सकते हैं, दिए गए समुच्चयों का कार्तीय गुणन ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। आइए कुछ उदाहरण लेते हैं। जैसे उदाहरण संख्या तीन है, जैसे क्या है उदाहरण संख्या तीन, उदाहरण संख्या तीन क्या है हमारे लिए, उन्होंने कहा है कि मान लीजिए ए बराबर एक दो तीन और बी बराबर तीन चार, बी बराबर क्या है हमारे पास तीन चार, और सी बराबर चार पाँच छः, सी बराबर क्या है तीन चार, सी बराबर चार पाँच छः, चार पाँच और छः। उन्होंने कहा है A cross B intersection C ज्ञात कीजिए, A cross B intersection C ज्ञात कीजिए। देख रहे हैं यहाँ हम लोगों ने क्या समुच्चय में ये पढ़ा था ना, A B intersection C. Intersection का क्या मतलब होता है, इंटरसेक्शन का मतलब होता है सर्वनिष्ठ। क्या होता है सर्वनिष्ठ, जो दोनों में हो। तो बी यूनियन सी देखिए, बी और सी, बी और सी में कौन है, ए में तो हमारे पास कौन हो जाएगा एक दो और तीन। क्रॉस करना है B intersection C, B intersection C में कौन है, सिर्फ और सिर्फ चार है। कौन है, सिर्फ और सिर्फ चार। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका इसके साथ जब गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक चार पहला क्रमित युग्म, दूसरा दो चार, तीसरा तीन चार, ठीक है। ये हमारे पास तीन अवयव है, यहाँ एक अवयव है, तीन का नाम तीन, कुल मिला जुला के कितने क्रमित युग्म, कितने क्रमित युग्म बनेंगे तीन। तो इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, दिए गए समुच्चय के क्रमित युग्म ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरण नंबर तीन में और भी क्रमित युग्म है, आप उन्हें भी क्या करें, अपने आप से लगा लें।
आई होप आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।